Vidya Prakashan Mandir Private Limited.
बच्चों, कोई भी काम छोटा नहीं होता। आपको कोई भी काम दिया जाए, आपको उसमें अपना बेहतरीन प्रदर्शन करके दिखाना चाहिए। जब हम किसी महान व्यक्ति के बारे में सुनते हैं, चाहे वो महान वैज्ञानिक हो, पत्रकार हो, नेता हो, अभिनेता हो, खिलाड़ी हो, हमें लगता है कि ये लोग कितने भाग्यशाली हैं, कितना नाम है इनका, कितने ऊंचे ऊंचे पदों पर हैं। पर क्या आप ये जानते हैं कि उनका बचपन कैसा बीता होगा? उन्हें भी बचपन में बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ा होगा, बहुत संघर्ष करना पड़ा होगा, बहुत सी कोशिशें करने के बाद वो इस मुकाम तक पहुंचे होंगे। तो आज मैं चित्रा बंसल, आपकी हिंदी की अध्यापिका, आप ही की हिंदी की पुस्तक उल्लास की जो कहानी, जो पाठ आपको पढ़ाने जा रही हूँ, उसमें आप यही देखेंगे कि लगभग सबका बचपन एक जैसा ही होता है। बचपन में जो संघर्ष करता है, मेहनत करता है, वही उसको बड़े होकर बड़े बड़े काम करने में ऊंचे ऊंचे पदों तक पहुंचने में मदद करता है।
आज जो हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं उसका शीर्षक है बड़ों का बचपन, और उसमें सबसे पहले हम doctor A P J Abdul Kalam के बचपन के बारे में जानेंगे। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं और मेरे साथ साथ पढ़िए। बहुत नुकसान हो गया। समुद्र में आया भयानक तूफान हमारी सारी नावें बहा कर ले गया। अब्दुल के पिता जैनुलाबुद्दीन ने अपनी परेशानी बांटते हुए पत्नी अशियम्मा से कहा। क्या कहा एपीजे अब्दुल कलाम के पिता ने कि समुद्र में भयानक खतरनाक तूफान आया, जिसकी वजह से उनकी सारी नावें तूफान में बह गई। और ये बात उन्होंने किसके साथ बांटी? अपनी पत्नी अशियम्मा के साथ। तो अब्दुल कलाम के जो पिता थे वे समुद्र में उनकी बहुत सी नावें चलती थी और यही उनका रोजगार था, यही उनकी कमाई का साधन था। और जब वो समुद्र में डूब गई, वो नावें सारी तूफान के साथ बह गई, तो ये तो उनको बड़ा भारी नुकसान हो गया, तो वो बहुत परेशान हो गए। अम्मा अब्बा की परेशानी जानकर नन्हा अब्दुल भी परेशान हो गया। नन्हा मतलब छोटा, यानी उस समय अब्दुल कलाम की उम्र बहुत छोटी थी, वो छोटे बच्चे थे। पर जब उन्होंने अपने माँ पिता की बातचीत सुनी तो ये सुनकर वो भी बहुत परेशान हो गए।
अब तक तो वह समुद्री तूफ़ान देखकर चकित था, समुद्र की अपार शक्ति पर हैरान था, पर अब हैरानी की जगह परेशानी ने ले ली थी। यानी वो छोटे थे और जब वो समुद्र में उठती हुई लहरों को देखते थे, समुद्र में आए तूफ़ान को देखते थे तो चकित यानी हैरान तो होते थे और उन्हें समुद्र की अपार शक्ति, अपार मतलब बहुत अधिक, जिसकी कोई सीमा ही नहीं है, इतनी ज़्यादा शक्ति है समुद्र में, ये देखकर वो बड़े हैरान भी होते थे। पर आज उनकी हैरानी जो थी वो परेशानी में बदल गई थी। क्यों? क्योंकि उन्हें पता चला कि उसी समुद्री तूफ़ान ने उनका कितना नुकसान कर दिया है। क्या हुआ अब्दुल? क्या सोचकर परेशान हो रहे हो? अब्दुल के चचेरे भाई शमसुद्दीन ने पूछा। चचेरे भाई मतलब चाचा का बेटा। तो जब उसने अब्दुल को परेशान देखा, तब उसने उससे पूछा कि परेशानी की क्या वजह है, तुम क्यों परेशान हो? तब क्या बताया अब्दुल ने? तुम तो जानते हो कि तूफ़ान के कारण अब्बा का अच्छा भला कारोबार ठप हो गया है। ठप हो गया है मतलब बंद हो गया है, बिल्कुल खत्म हो गया है। लेकिन तूफ़ान पर किसका बस चला है, उसे कौन रोक सकता है? उसने परेशान होकर ये बात बोली। तो उनके चचेरे भाई ने क्या कहा? हाँ, यह सच है। अच्छा छोड़ो और बताओ तुम कैसे हो? आजकल मैं भी बहुत परेशान हूँ। तुम तो जानते ही हो कि दूसरा विश्व युद्ध छिड़ा हुआ है। रेलवे स्टेशन पर गाड़ियों का ठहरना बंद हो गया है। अखबारों के बंडल रामेश्वरम और धनुषकोडी के बीच चलने वाली ट्रेन से गिरा दिए जाते हैं। ये सब किसने बताया? अब्दुल के चचेरे भाई ने। वो समाचार पत्र बांटता था और यही उसका काम था। पर अब क्या हुआ? दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था, जिसकी वजह से उसको अपने काम में परेशानी आ रही थी। तो अब्दुल उसकी परेशानी समझ गया। उसने कहा, ओह, तुम्हें उन गिरे बंडलों को उठाने में परेशानी होती होगी ना? उन बंडलों को उठाने में क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? इसके बदले मैं तुम्हें कुछ रुपए दूँगा। तो जब अब्दुल ने उसकी परेशानी को समझा और फिर उसने कहा कि अगर तुम मेरी इस काम में मदद करोगे तो इसके लिए मैं तुम्हें कुछ पैसे भी दूँगा। तो अब्दुल तैयार हो गया। उसने कहा, हाँ, मैं तैयार हूँ। उन रुपयों से मैं अब्बा की मदद भी कर पाऊँगा। तो उसे इस बात की खुशी हुई कि वह मेहनत करके अपने अब्बा की परेशानी को थोड़ा कम कर पाएगा।
अब्दुल अब रोज स्टेशन से अखबार के बंडल इकट्ठे करने में शमसुद्दीन की मदद करता। जल्द ही वह दिन आया जो अब्दुल के लिए बाकी दिनों से अलग और खास था। शमसुद्दीन ने अब्दुल को बुलाया और उसे उसकी पहली तनख्वाह दी। तो पहली बार जब अब्दुल को अपनी मेहनत का फल मिला उस तनख्वाह के रूप में तो वो बहुत खुश हुआ। ये सोचकर कि अब वो अपने पिता की थोड़ी मदद कर पाएगा। तनख्वाह के पैसों को लेकर जब अब्दुल अपने अब्बा के पास गया तो वे बहुत खुश हुए। उन्होंने अब्दुल की मेहनत और ईमानदारी की तारीफ़ की। साथ ही काम करने की चिंता न करते हुए अपना सारा ध्यान पढ़ाई पर लगाने के लिए कहा। तो भले ही उनके पिता को कितने भी तकलीफ़ हो रही थी, पर फिर भी उन्होंने अपने बेटे को यही समझाया कि वो काम पर ज़्यादा ध्यान न दे, अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे। इस बालक का पूरा नाम था अब्दुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम। यही बालक आगे चलकर भारत का ग्यारहवां राष्ट्रपति बना। सबने सुना हुआ होगा अब्दुल डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का नाम। तो वो हमारे देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति तो बने ही, साथ ही वो विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक भी थे, ये भी आप सब जानते होंगे। तो आपने देखा कि इतने प्रसिद्ध वैज्ञानिक वो बने बड़े होके, ये देश के राष्ट्रपति भी बने, पर उनका बचपन कितनी तकलीफों में गुजरा। तो जो लोग हमें नज़र आते हैं अपने जीवन में कितनी सफलता उन्होंने प्राप्त की होती है, कितने ऊँचे ऊँचे पदों पर होते हैं, पर उसके पीछे उनका कितना परिश्रम, कितनी मेहनत, कितना संघर्ष छुपा होता है, ये हम नहीं जानते। तो आज हमें डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के बचपन की एक छोटी सी झलक देखने को मिली, जिससे ये पता चला कि सभी का बचपन एक जैसा ही, लगभग एक जैसा ही होता है। तो अब हम इनके जीवन का एक संक्षिप्त परिचय प्राप्त कर लेते हैं। डॉक्टर अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को धनुषकोडी गाँव, जो कहाँ है, रामेश्वरम में, तमिलनाडु में हुआ था। भारत के प्रथम स्वदेशी उपग्रह का श्रेय आपको ही जाता है, यानी कि भारत का जो सबसे पहला भारत में बना हुआ उपग्रह जो था वो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की मेहनत से ही भारत रत्न से सम्मानित किया गया।
आपको उन्नीस सौ सत्तानवे में सफल हुआ था, बनाया था।
अग्नि भारत रत्न एक ऐसी उपाधि है, एक ऐसा सम्मान है जो बहुत ही होनहार लोगों को मिलता है।
भारत पृथ्वी मिसाइल का सफल परीक्षण करने हेतु आपको मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है।
तो इन्हें मिसाइल मैन भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने अग्नि और पृथ्वी मिसाइल का सफल में चुने गए।
वर्ष 2002 में आप भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में किया था।
Wings of fire, my journey, India 2020 एवं इग्नाइटेड Minds आपकी प्रसिद्ध पुस्तकें हैं। इसका मतलब कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने बहुत सी पुस्तकें भी लिखी, जो कुछ उन्होंने अपने जीवन में अनुभव से सीखा, विज्ञान के क्षेत्र में जो भी कुछ उन्होंने उपलब्धियाँ प्राप्त की, सफलताएँ प्राप्त की, वो सब कुछ उन्होंने अपने हाथों से पुस्तकों के रूप में लिखा और उन पुस्तकों को पढ़कर हम हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहेंगे। चलिए अब हम मदर टेरेसा के बचपन के बारे में जानते हैं। एग्नेस, तुम वहाँ मिट्टी में क्या कर रही हो? माँ ने छोटी सी बालिका को पुकारते हुए कहा। माँ, वो मैं मैं हिचकिचाती बालिका मिट्टी से सने कपड़ों को झाड़ते हुए उठ खड़ी हुई। अरे, तुम यहाँ पट्टी दवाई लिए क्यों बैठी हो? ये तुम्हारे हाथ में क्या है? माँ ने बालिका द्वारा अपने नन्हे हाथों में छिपाए जा रहे जीव को देखकर पूछा। तो ये एग्नेस नाम की एक छोटी सी बालिका थी जो अपने हाथ में छोटे से जीव को, एक पक्षी था शायद वो, उसे लिए हुए थी और साथ साथ उसके हाथों में क्या था? दवाई और पट्टी। तो उसकी माँ ने उसे आवाज लगाकर पूछा कि वो क्या कर रही है। माँ, ये चींची चिड़िया है, बालिका ने उत्तर दिया। तुम इसे हाथ में लिए क्या कर रही हो? उसे छोड़ दो और आसमान में उड़ने दो। माँ ने चींची को बालिका के हाथ से छुड़ाने का प्रयास करते हुए कहा, क्योंकि पक्षी तो आकाश में उड़ना ही पसंद करते हैं। अगर उन्हें कोई पकड़ ले या पिंजरे में बंद कर दे तो उन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो एग्नेस की माँ को लगा कि वो क्यों उस पक्षी को हाथ में लिए हुए है, उसे आजाद कर देना चाहिए। तब एग्नेस ने क्या कहा? माँ, इसे चोट लगी है, मैं इसे दवा लगा रही हूँ। चींची की चोट दिखाते हुए बालिका ने कहा। माँ बालिका की दया भावना देखकर चकित रह गई। चकित मतलब हैरान। माँ किस बात से चकित हो गई कि इतनी छोटी सी बच्ची और एक पक्षी को घायल देखकर, उसकी चोट को देखकर वो कितनी दुखी हो गई और उसने उसकी चोट पर दवा लगाई, उसको पट्टी बांधने की कोशिश की। तो उसकी इस भावना को देखकर माँ को हैरानी भी हुई और बहुत खुशी भी हुई। और जानते हो यह बालिका आगे चलकर कौन बनी? मदर टेरेसा। बालिका ने अगले कुछ दिन तक चिड़िया की देखभाल की और उड़ने के काबिल होते ही उसे नीले गगन में पंख फैलाकर उड़ने के लिए छोड़ दिया। यही नन्ही बालिका आगे चलकर मदर टेरेसा के नाम से प्रसिद्ध हुई।
क्या पता चलता है बच्चों इस बात से कि बचपन में हम जैसा माहौल देखते हैं, जैसा हम स्वभाव रखते हैं, वह वही स्वभाव हमारा बड़े होकर हमें बड़े बड़े काम करने के लिए प्रेरित करता है। तो मदर टेरेसा जो बचपन में एक छोटे से पक्षी की तकलीफ को देखकर भी दुखी हो गई और उसकी तकलीफ को दूर करने का प्रयत्न किया, उन्होंने बड़े होकर पूरे समाज, देश और दुनिया के लोगों की मदद कर, मदद करने के लिए अनेकों काम किए। तो अब उनका संक्षिप्त परिचय, छोटा सा परिचय प्राप्त करते हैं ये पढ़कर। मदर टेरेसा का जन्म 27 अगस्त 1910 को युगोस्लाविया के कोपजे नगर में हुआ था। आप 18 वर्ष की अवस्था में नन बनी थी तथा 1928 ईस्वी में एंटानी स्थित सेंट मैरी स्कूल में शिक्षिका के रूप में भारत आई। आपने दीन, दुखी और पीड़ित व्यक्तियों की सेवा में अपना जीवन समर्पित कर मदर हाउस, निर्मल हृदय, सेवाश्रम तथा निर्मल शिशु भवन की स्थापना की। उन्होंने कुछ ऐसी संस्थाएँ स्थापित की, ऐसे काम किए जहाँ से लोगों को, जितने भी लोग दुखी हैं, गरीब हैं, जिन्हें किसी की सहायता की ज़रूरत है, उन्हें सहायता मिल सके, ऐसे ऐसे काम उन्होंने किए। वर्ष 1980 में आपको भारत रत्न से सम्मानित किया गया। भारत रत्न की उपाधि आपको मैंने पहले भी बताया, उन लोगों को मिलती है जो बहुत महान कार्य करते हैं अपने जीवन में। 5 सितंबर उन्नीस सौ सतानवे में आपका स्वर्गवास हो गया, यानी उनकी मृत्यु हो गई। पर आप देखिए, ऐसे लोगों को हमेशा याद किया जाता है, भले ही उनकी मृत्यु हो जाए, पर फिर भी वो हम सब के दिलों में हमेशा जीवित रहते हैं। अब तीसरा बचपन जो हम पढ़ने जा रहे हैं वह है गोपाल कृष्ण गोखले जी का। एक दिन गणित के अध्यापक ने सभी बच्चों को एक सवाल हल करने के लिए दिया। सवाल थोड़ा कठिन था। गोपाल ने सोचा, क्यों ना अपने उस मित्र की मदद ली जाए जो सभी विषयों में बहुत होशियार है। यह विचार आते ही वह दौड़ा दौड़ा अपने मित्र के पास गया। क्या हुआ गोपाल, इतना हाँफ क्यों रहे हो? कहाँ से दौड़े दौड़े आ रहे हो? मित्र ने अपने घर आए गोपाल को हाँफता देखकर पूछा। हाँफना मतलब जब हम भागते हैं तो हमारी सांस फूल जाती है ना, लंबी लंबी सांस आने लगती है। तो जब वो भागता हुआ अपने मित्र के पास पहुँचा, गोपाल नाम का बालक, तो उसके मित्र ने उसको पूछा कि तुम्हें इतनी सांस क्यों चढ़ रही है, हाँफ क्यों रहे हो?
तो उसने क्या कहा? मित्र, तुम्हें, मित्र, मुझे तुम्हारी मदद की बहुत ज़रूरत है। क्या तुम मेरी मदद करोगे? गोपाल ने कहा। हाँ करूँगा, क्यों नहीं? करना क्या है? पहले वह तो बताओ, मित्र ने मुस्कुराते हुए पूछा। तो गोपाल ने क्या कहा? गणित का एक प्रश्न गृह कार्य में मिला है, मैं इसे हल नहीं कर पा रहा। गोपाल ने बोला उसे तो उसने क्या कहा? लाओ, प्रश्न दिखाओ। अरे, यह तो बहुत सरल है। मित्र ने गोपाल के हाथ से कॉपी लेकर प्रश्न देखते हुए कहा और कुछ ही देर में उसे हल कर दिया। गोपाल बहुत खुश हुआ। उसने मित्र को धन्यवाद दिया और खुशी खुशी घर लौट आया। तो क्या हुआ था ये सब कि गोपाल को अध्यापक द्वारा दिया गया एक सवाल आ नहीं रहा था, उसको हल करना नहीं आ रहा था तो उसने अपने उस मित्र से मदद मांगी जो सभी विषयों में बहुत अच्छा था पढ़ने में, और उस मित्र ने झट से उस सवाल को हल कर दिया। फिर क्या हुआ देखते हैं। अगले दिन कक्षा में अध्यापक ने सभी बच्चों की कॉपियाँ जांची मतलब चेक की, किंतु एक बालक की कॉपी जांचने के बाद वे बहुत खुश हुए। वह बालक था गोपाल। उसी ने प्रश्न को सही ढंग से हल किया था, जबकि बाकी बच्चों ने प्रश्न का सही हल नहीं निकाला था। वो प्रश्न मुश्किल हुआ होगा ना तो इसलिए किसी बच्चे से नहीं हुआ। हुआ तो गोपाल से भी नहीं था, पर उसने किससे करवा लिया था? अपने मित्र से। फिर क्या हुआ? अध्यापक ने गोपाल को बुलाकर शाबाशी दी और उसे कक्षा में प्रथम पंक्ति में बैठने के लिए कहा, परंतु गोपाल खुश होने की जगह रोने लगा। आप समझ गए ना क्यों रोने लगा? तो फिर अध्यापक नहीं समझे उस समय उन्होंने कहा, गोपाल तुम रो क्यों रहे हो? गोपाल बोला, यह प्रश्न मैंने हल नहीं किया, मेरे एक मित्र ने किया है, मैंने तो बस उसकी नकल उतारी है। आपसे मैंने यह सच छिपाया, आप मुझे सजा दे सकते हैं। गोपाल ने रोते रोते बताया। क्या मतलब कि उसे अच्छा नहीं लगा कि जो काम उसने खुद नहीं किया है उसके लिए उसकी तारीफ़ की जा रही है, इनाम मिल रहा है, तो उसे अच्छा नहीं लगा, तो उसने सच सच अध्यापक को बता दिया। अध्यापक सच सुनकर कुछ देर चुपचाप खड़े रहे। वह इस बालक की सच्चाई, ईमानदारी और भोलेपन पर हैरान थे। मतलब वो हैरान भी हुए और उन्हें इस बात की खुशी भी हुई कि उस बच्चे ने उन्हें सच सच बताया। यही नन्हा गोपाल बड़ा होकर कांग्रेस के प्रमुख नेता के रूप में प्रसिद्ध हुआ। इसका पूरा नाम था गोपाल कृष्ण गोखले। गांधी जी पर भी इनके विचारों का बहुत प्रभाव हुआ।
तो आप लोग गोपाल कृष्ण गोखले जी का नाम शायद ना जानते हों, पर गांधी जी का नाम तो सबने सुना है। और गांधी जी स्वयं गोपाल कृष्ण गोखले जी को अपना गुरु मानते थे। तो क्या देखा आपने कि बचपन की सच्चाई, ईमानदारी बड़े होने तक हमें किस तरह से आगे बढ़ने में मदद करती है। तो चलिए अब गोपाल कृष्ण गोखले जी के जीवन का छोटा सा परिचय प्राप्त करते हैं। गोपाल कृष्ण गोखले का जन्म 9 मई 1866 को मुंबई के कोटलुक ग्राम में हुआ था। आपने स्नातक तक की डिग्री प्राप्त की। आप कांग्रेस के नरम दल के नेता थे। दो तरह के दल होते हैं, गरम दल जो कि लड़ाई करके जीतना चाहते हैं और एक नरम दल जो प्यार से बिना ज़ोर ज़बरदस्ती के, बिना हिंसा के काम करना चाहते हैं। गांधी जी के राजनीतिक गुरु होने का श्रेय आप ही को जाता है। श्रेय का मतलब उसका क्रेडिट आपको ही जाता है। आपने पूना की सार्वजनिक सभा के मंत्री के रूप में कार्य किया तथा भारत सेवक समाज की स्थापना की। 19 फरवरी 1915 को आप स्वर्ग सिधार गए। तो इस तरह से गोपाल कृष्ण गोखले जी ने अपने जीवन में सच्चाई, ईमानदारी और अहिंसा से काम किया और गांधी जी के साथ साथ हम सबने उनसे बहुत कुछ सीखा और हमेशा सीखते रहेंगे।
तो क्या सीखा बच्चों कि कोई भी काम हो उसको मन से करना चाहिए, लगन से करना है, ईमानदारी से करना है। हर काम को करने से कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। हर कदम पर, हर काम के साथ साथ हम बहुत कुछ सीखते हैं और ऐसे ही सीखते सीखते एक एक सीढ़ी चढ़ते चढ़ते हम ऊंचाइयों तक पहुंच जाते हैं। तो इस बात को ध्यान रखेंगे, हर काम को अच्छी तरह से मन लगाकर ईमानदारी से करेंगे तो फिर आप भी जरूर बड़े बड़े काम कर पाएंगे।
Vidya Prakashan Mandir Private Limited.